दिल्ली से इस वक्त की बड़ी खबर सामने आ रही है। rahulgandhi को बड़ा झटका लगा है। बड़ी खबर आपको दिल्ली से बता रहे हैं। rahulgandhi की संसद सदस्यता खत्म हुई है। बड़ी खबर आपको बता रहे हैं। rahulgandhi नहीं रहे लोकसभा सदस्य, बड़ी खबर आपको बता रहे हैं। 2 साल की सजा के बाद फैसला लिया गया है। बता दें 2 साल की सजा के बाद सदस्यता रद्द की गई है rahulgandhi की। rahulgandhi को बड़ा झटका लगा है। दिल्ली से इस वक्त की बड़ी खबर आपको बता रहे हैं। rahulgandhi को बड़ा झटका लगा है। और इस खबर पर हमारे संवाददाता गौरव हमसे जुड़ेंगे। गौरव, rahulgandhi की संसद सदस्यता खत्म हुई है, क्या कुछ पूरी जानकारी?
जी बिल्कुल, rahulgandhi की यहाँ पर संसदीय सदस्यता खत्म हो गई है और लोकसभा सचिवालय ने यहाँ पर फैसला दिया है, लेटर भी जारी कर दिया गया है। अभी कल 23 मार्च को rahulgandhi को 2019 में जिस तरह से उन्होंने मोदी का उपनाम के यहाँ पर मजाक किया था, उसके बाद यहाँ पर लगातार चर्चा चल रही थी। सूरत कोर्ट ने कल यहाँ पर बड़ी सजा सुनाई थी, 2 साल की उनको सजा हुई थी। हालांकि उनको जमानत मिल गई थी और 1 महीने का उनको समय दिया गया था कि अपील कर सके, पर यहाँ पर चूंकि सजा मिल जाती है उसके बाद प्रावधान ये होता है कि अगर सजा मिलती है तो कोई भी अगर राज्यसभा का सदस्य होता है, लोकसभा सदस्य होता है या विधानसभा का सदस्य होता है, उसकी यहाँ पर सदस्यता रद्द की जाती है। उसी के तहत यहाँ पर फिलहाल rahulgandhi की सदस्यता रद्द कर दी गई है और लोकसभा सचिवालय का यहाँ पर बड़ा फैसला हुआ है। और अगर बात करें तो यहाँ पर मयूरी, निश्चित रूप से बड़ी यहाँ पर कार्रवाई है।
जी
अगर बात करें कार्रवाई की तो उत्तर प्रदेश में लगातार कार्रवाई हो रही है। आजम खान की सदस्यता रद्द की गई थी, इसके अलावा खतौली से विधायक थे विक्रम सैनी, उनकी सदस्यता रद्द की गई थी। उसके बाद फिर अगर बात करें rahulgandhi, इनकी यहाँ पर सदस्यता रद्द कर दी गई है।
जी
तो कहीं ना कहीं जो कानून है वो लगातार काम कर रहा है और लोकसभा बात करें, विधानसभा बात करें, राज्यसभा की बात करें, वो भी यहाँ पर पूरी कार्रवाई करते हैं। कड़ी कार्रवाई के तहत यहाँ पर rahulgandhi की सदस्यता रद्द हो गई है। जी
गौरव, 30 दिन के लिए सजा पर रोक लगा दी गई थी, अब आगे का क्या कुछ एक्शन होगा rahulgandhi का?
देखिए, यहाँ पर अपील करेंगे, अपील के बाद ही यहाँ पर चर्चा हो पाएगी क्या होता है। अगर जमानत मिल भी जाती है, फिलहाल जब तक दोष मुक्त नहीं होते तब तक उनकी सदस्यता यहाँ पर रद्द रहेगी।
जी
पर निश्चित रूप से ये congress पार्टी के लिए बड़ा झटका है कि rahulgandhi पहले जो कि अमेठी चुनाव लड़ते रहे, अमेठी के बाद इस बार वो चुनाव नहीं लड़े थे, उसके बाद इस बार वो गए थे वहां पर केरल में उन्होंने चुनाव लड़ा था, वहां से सांसद हुए थे और जिस तरह से उनको सजा मिली है, 2 साल की सजा होने के बाद rahulgandhi की सदस्यता रद्द हो गई।
जी
तो कहीं ना कहीं congress के लिए झटका है, rahulgandhi के लिए झटका है कि rahulgandhi यहाँ पर भारत जोड़ो यात्रा के माध्यम से अपनी छवि को बढ़ाने का काम किया था और राहुल लगातार कहा जा रहा था rahulgandhi एक congress के परिपक्व नेता के रूप में स्थापित हो चुके हैं और लगातार ये भी कहा जा रहा था कि 24 चुनाव में ये भारतीय जनता पार्टी को बड़ी यहाँ पर चुनौती देते साबित हो गए।
जी
कहीं ना कहीं यहाँ पर rahulgandhi के लिए और congress के लिए बड़ा झटका नजर आ रहा है। मयूरी।
जी धन्यवाद गौरव तमाम जानकारियों के लिए। ग्राम चौपाल में आने वाली समस्याओं के निस्तारण में हो रही लापरवाही, बुलंदशहर से बड़ी खबर आपको बता रहे हैं। सीडीओ ने लापरवाही बरतने पर 20 अफसरों को कारण बताओ नोटिस जारी किया है। कुल 3303 शिकायतों में 2542 शिकायतों का निस्तारण किया गया था। कई सीडीपीओ का लापरवाही के चलते रोका गया वेतन।
तेजी से बढ़ रही बीजेपी में हलचल, बड़ी खबर आपको दिल्ली से बता रहे हैं। राज्य मंत्री दानिश आजाद ने बीजेपी नेताओं से मुलाकात की है। दिल्ली में गृह मंत्री अमित शाह से मुलाकात की है। बड़ी खबर आपको बता रहे हैं, बीजेपी में हलचल बढ़ती हुई नजर आ रही है। बीजेपी अध्यक्ष जेपी नड्डा से भी मुलाकात की है। तेजी से बीजेपी में हलचल बढ़ती हुई दिखाई दे रही है। दिल्ली से बड़ी खबर आपको बता रहे हैं, राज्य मंत्री दानिश आजाद ने बीजेपी नेताओं से मुलाकात की है। दिल्ली में गृह मंत्री अमित शाह से मुलाकात की। मंदिर पर एक ढोंगी पंडित ने कब्जा किया। श्रावस्ती से बड़ी खबर सामने आ रही है। कब्जा कर मंदिर और रास्ते पर दिखाने लगा अपना अधिकार। ढोंगी पंडित से महिलाएं और बच्चियां परेशान हुई हैं। बड़ी खबर आपको बता रहे हैं, जहां पंडित द्वारा कब्जा करने का मामला सामने आया। महिलाओं और बच्चियों के साथ अश्लील हरकतें करता है। पीड़ित महिलाओं ने एसपी से न्याय की गुहार लगाई है। एसपी ने जांच करके कार्रवाई करने का आश्वासन दिया है। ढोंगी बाबा का वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हुआ है। थाना कोतवाली भिनगा के आधारी गांव का पूरा मामला बताया जा रहा है। मंदिर पर एक ढोंगी पंडित ने कब्जा किया है। श्रावस्ती से खबर आपको बता रहे हैं। कब्जा कर मंदिर और रास्ते पर अपना अधिकार दिखाने लगा। ढोंगी पंडित से महिलाएं और बच्चियां परेशान हुई हैं। इन्फ्लुएंजा वायरस ने दस्तक दी। उन्नाव से बड़ी खबर सामने आ रही है। इन्फ्लुएंजा वायरस के 2 मरीज मिले हैं। 18 मार्च को लखनऊ भेजा गया था सैंपल। स्वास्थ्य विभाग की टीम ने घर वालों की ट्रेसिंग कर किया। दोनों मरीज पूरी तरह से स्वस्थ हैं, सीएमओ ने कहा। टीम ने दोनों के घर पर दवा का छिड़काव करवाया है। इस खबर पर हमारे संवाददाता चैतन्य हमसे जुड़ेंगे। चैतन्य, उन्नाव में इन्फ्लुएंजा वायरस ने दस्तक दे दी है, क्या कुछ जानकारी?
जी, बताना चाहूंगा कि जो दो मरीज यहाँ पे उन्नाव में पाए गए हैं इन्फ्लुएंजा के, उस पे सीएमओ का बयान आया है।
जी
उन्होंने कहा कि दोनों मरीज जो है पूरी तरीके से स्वस्थ हैं। टीम ने दोनों के घर पे जो है दवा का छिड़काव भी कराया था। अच्छा, इनका सैंपल जो है 18 मार्च को लखनऊ भेजा गया था। उसके बाद पता चला है कि दोनों मरीज जो है इन्फ्लुएंजा के हैं। लेकिन सीएमओ का साफ तौर पे कहना है कि इन्फ्लुएंजा के सिम्टम्स अगर आते हैं और उस पर अगर ट्रीटमेंट और अगर कायदे से अगर डॉक्टर इलाज कर रहे हैं तो उसमें कोई डरने वाली बात नहीं है। जी
चैतन्य, जिस तरह से 2 मरीज मिले हैं, अस्पतालों में कैसी व्यवस्था देखने को मिल रही है?
जी, बता दें कि जिला अस्पताल में पहले से इन्फ्लुएंजा को लेके तैयारी थी, मॉक ड्रिल किए जा रहे थे।
जी
इसके बाद जैसे ही जानकारी मिलती है कि इन्फ्लुएंजा के दो मरीज जो बिछिया और सिकंदरपुर के दोनों रहने वाले थे, जैसे ही उनको भर्ती कराया गया है, डॉक्टर ने तुरंत उनका जो है ट्रीटमेंट स्टार्ट किया है। दोनों मरीज जो है पूर्णतः स्वस्थ हैं और डॉक्टर का साफ तौर पे कहना है कि आगे भी अगर मरीज आते हैं तो उनका सफल इलाज किया जाएगा।
जी
जी।
जी, धन्यवाद चेतन तमाम जानकारियों के लिए।